नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh में हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश की खबरों पर। तीर्थयात्रियों के लिए अच्छी खबर, चारों धामों में अब प्रतिदिन दर्शन का कोटा हुआ खत्म। चारों धामों में अब कितने भी यात्री दर्शन कर सकेंगे। यात्रियों की प्रतिदिन दर्शन का कोटा खत्म कर दिया गया है। इस संबंध में शासन की ओर से आदेश जारी कर दिए गए हैं। फैसले के बाद पुरोहित महासभा अध्यक्ष पुरुषोत्तम उनियाल सहित चारधाम यात्रा से जुड़े लोगों ने चारधाम यात्रा में सीमित संख्या की बाध्यता समाप्त करने पर खुशी जाहिर करते हुए मुख्यमंत्री का आभार जताया। कोरोना संक्रमित पांच महीने के बच्चे की हल्द्वानी में हुई मौत, प्रदेश में लगातार बढ़ रहा संक्रमण का खतरा। मेडिकल कॉलेज के अधीन सुशीला तिवारी अस्पताल में पांच महीने के कोरोना संक्रमित एक बच्चे की मौत हो गई। मेडिकल कॉलेज प्राचार्य डॉक्टर अरुण जोशी ने बताया कि बच्चे को निमोनिया समेत अन्य शारीरिक दिक्कत भी थी। करीब सात महीने बाद कोरोना से किसी की मौत हुई है। तो वहीं आपको बता दें कि उत्तराखंड में कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। बृहस्पतिवार को एक सौ इकतालीस लोग संक्रमित पाए गए। सैंपल जांच के आधार पर प्रदेश की संक्रमण दर पंद्रह प्रतिशत से अधिक है। अब कुल सक्रिय मरीजों की संख्या तीन सौ अड़तालीस हो गई है। आज से चार धाम यात्रा का हुआ आगाज, सीएम ने बसों को हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। आज से चार धाम यात्रा का आगाज हो गया है। ऋषिकेश से चार धाम यात्रा कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। चार धाम यात्रा का पहला पड़ाव ऋषिकेश ही है। रोजाना हजारों की तादाद में तीर्थयात्री यहां से अपनी यात्रा की शुरुआत करते हैं। वहीं आज सुबह नौ बजे भगवान केदारनाथ की पंचमुखी भोग मूर्ति चल विग्रह उत्सव डोली में विराजमान होकर पंच केदार गद्दी स्थल ओमकारेश्वर मंदिर उखी मठ से अपने धाम के लिए प्रस्थान की गई है। वन भूमि में बनी सौ मजारें तोड़ी गई, कई निशाने पर धार्मिक स्थलों के नाम पर एक हजार से अधिक अतिक्रमण। प्रदेश के जंगलों में अतिक्रमण कर बनाई गई सौ मजारें तोड़ दी गई हैं और अब कई और निशाने पर भी हैं। वन विभाग के अधिकारी बताते हैं कि वन भूमि पर धार्मिक स्थलों के नाम पर राज्य भर में एक हजार से अधिक अतिक्रमण है। प्रभागीय वनाधिकारियों को अतिक्रमण हटाने के निर्देश दिए गए हैं। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड उत्तर प्रदेश की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh.